मैं मेरे प्यारे देश वास हूँ, एक छोटी सी अपेक्षा आज आप से सामने रखना चाहता हूँ, इस दो अक्तूबर को हम भारत को सिंगल यूज प्लास्टिक क्या इस से देश को मुक्ति दिला सकते हैं। हम निकल पड़े, टोलिया बना करके निकल पड़े, स्कूल, कालेज, हम साथ पुझे बापु को याद करते हुए, और घर में प्लास्टिक हो, सिंगल यूज प्लास्टिक, या बहार चोराये पर पड़ा हो, गंदीना, साथ भी खटा करे, नगरपाली का है, मा नगरपाली का सब इसको जमा करने की बतर करे, और हम प्लास्टिक को विदाई देने की दिसा में, दो अक्तूबर को पहला मजबूत कदम उठा सकते हैं क्या, आए मेरे देश वाजियों, हम इसको आगे बढ़ाएं, और फिर मैं स्टांट अप्लालों को, टेक्निशन्स को, उद्यमियों क आगरा करता हूँ, कि हम इन प्लास्टिक के रिसाइकल के लिए क्या करें, जैसे हाइवेज बनाने के लिए, प्लास्टिक अब उप्योग हो रहा है, ऐसी बहुत थी विदाएं हो सकती हैं, लेकिन जिसके कारण अनेक समस्याई प्यादा हो रही हैं, उससे मुक्ति के लिए हमने ही अभियान छेड़ना होगा, लेकिन साथ सार हमने अल्टरनेट ववस्ताइं भी देनी पड़ेगी, मैं तो सभी दुकानदारों से आगरा करूँगा, आप अपने दुकान पर हमेशा बौड लगाते हैं, एक बौड ये भी लगा दीजिए, क्रिपा करके हम से प्लास ही है, हम एक बातावन बनाएं, दिवानी पर हम भाती भाती की लोगों गिप देते हैं, क्योंने इस बार और हर बार कपड़े के थेले लोगों को गिप करें, ताकि कपड़े का थेला लेकर के मार्केट जाएगा, तो आपकी कंपनी की अवर्टाइजमिन भी होगी, आप सि तूट के थेले हो, मेरे किशानों को मदद करेगा, कपड़े के थेले हो, मेरे किशान को मदद करेगा, छोटे-छोटे काम है, गरीब विद्वा मा, जो सिलाई करती होगी, उसको मदद करेगा, यानि हमारा एक छोटा संदिन भी, सामान्य मानवी के जीवन में किस प्रकार स बड़लाव ला सकता है हम उत दिशा में काम करें